महाशिवरात्रि का पावन त्योहार आने वाला है। देश भर में भोलेनाथ के भक्त काफी उत्सुकता से इस त्योहार को मनाते हैं। इसी कड़ी में पाकिस्तान में स्थित katas raj mandir की बहुत मान्यता है। हर साल हिंदू समुदाय का जत्था महाशिवरात्रि के मौके पर katas raj जाता है और भगवान शिव का दर्शन पूजन करता है। लेकिन पाकिस्तान में स्थित इस मंदिर की खासियत क्या है, पहले हम आपको इसके बारे में बताते हैं। पाकिस्तान में प्राचीन शिव मंदिर है। यह पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के चकवाल जिले में है और katas raj mandir के नाम से जाना जाता है। इस मंदिर का निर्माण 6ठी शताब्दी से 9वीं शताब्दी के मध्य करवाया गया। katas raj mandir पाकिस्तान के चकवाल गांव से लगभग 40 किलोमीटर की दूरी कटस की एक पहाड़ी पर है। मान्यताओं के अनुसार katas raj mandir का कटाक्ष कुंड भगवान शिव के आंसुओं से बना है। इस कुंड के निर्माण के पीछे एक कथा है। कहा जाता है कि जब देवी सती की मृत्यु हुई थी तब भगवान शिव उनके दुख में इतना रोए कि उनके आंसुओं से दो कुंड बन गए, जिसमें से एक कुंड राजस्थान के पुष्कर नामक तीर्थ पर है और दूसरा पाकिस्तान के katas raj mandir में। आपको बता दें कि पाकिस्तान में हिंदुओं के लगभग 22 धार्मिक स्थल हैं। इन्हीं धार्मिक स्थलों में से एक है katas raj mandir. हाल ही में पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने भी पाकिस्तान में हिंदुओं के पवित्र स्थानों में से एक katas raj mandir में राम, शिव और हनुमान जी की मूर्तियां न होने पर नाराजगी जाहिर की थी।
कि हमें वीज़ा की जो डेट है, सैंक्शन है, वो टाइम से मिलनी चाहिए ताकि हमारे यात्रियों को ज़्यादा दिक्कत ना हो। उन्होंने दूर दूर से आना होता है, वो पहुंच नहीं सकते। इसीलिए ये हम जो इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, कोई कुछ यात्री हमारे कम हो जाएंगे क्योंकि वो टाइम से पहुंच नहीं सके। Thank you.
तो ये जत्था कहाँ पे मत्था टेकने जा रहा है, किस जगह पे जा रहा है?
ये katas raj में जा रहा है जी, पाकिस्तान में शिवरात्रि मनाने के लिए।
शुक्रिया।
आपको बता दें, हर साल महाशिवरात्रि के मौके पर हिंदुओं का जत्था Amritsar से पाकिस्तान को रवाना होता है, लेकिन समय पर वीजा मिलने की जानकारी ना मिलने की वजह से दर्शनार्थियों को ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है।
तो वहाँ से भाग दौड़, कोई मैसूर से आ रहा है, कोई आंध्रा से आ रहा है, तो टाइम टू टाइम आने में बड़ी दिक्कत होती है, परेशानी होती है। कहीं कहीं तो ये मैसूर से आए हुए हैं, फ़्लाइटों से आए हैं, 15-15 हज़ार रुपये फ़्लाइट के दे के आए हैं, कोई 10,000 रुपये दे के आए हैं। हम तो चलो जगह haryana से है, साथ ही साथ ट्रेन पकड़ी या अपनी गाड़ी उठाई आ जाते हैं। जो दूर से आने वाले उन्हें बड़ी परेशानी होती है। मैं अब भी कोई बीच में रुके हुए हैं, टेलीफोन आ रहे हैं, उन पर बात हो रही है, अभी हम यहाँ पहुँच गए, यहाँ पहुँच गए, कुछ बाघा बॉर्डर पे भी पहुँच गए हैं कुछ इसी टाइम।
तो संख्या तो प्रॉपर वहीं जाके पता लगेगी कितनी संख्या होगी।
हर साल महाशिवरात्रि पर हिंदू समुदाय का जत्था पाकिस्तान के katas raj mandir में दर्शन के लिए जाता है। इस बार भी देश भर से 8 प्रांतों के लोग इस जत्थे में शामिल हैं। लेकिन दर्शनार्थियों की शिकायत है कि पाकिस्तान सरकार की तरफ से समय पर वीजा न मिलने के कारण बहुत सी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। एक दिन पहले ही उन्हें यात्रा पर जाने की जानकारी मिलती है, जिसके कारण उन्हें महंगी टिकट खरीदकर Amritsar पहुंचना पड़ता है।
आम हिंदुस्तानी के लिए जो मांस मछली नहीं खाता, उनके लिए रहने की खाने की जगह नहीं है, तो गुरुद्वारा साहब में शरण मिल जाती है। वहाँ ये लोग डेरा साहब में रहते हैं। फिर katas raj में एक परिवार, जो मंदिर का ही परिवार है, वो जाके सबके लिए भोजन बनाता है। पिछले 2 दिन वहाँ हम लोगों को लाहौर में रहने की आज्ञा मिलती है, पर ना ननकाना साहब जा सकते हैं, ना पंजा साहब जा सकते हैं, कहीं नहीं जा सकते, केवल लाहौर में। और वो भी उनकी जो गुप्तचर एजेंसियां हैं, मैं 4 बार गई हूँ, मैंने जाकर देखा है, उनकी गुप्तचर एजेंसियों की पैनी नज़र हमारे ऊपर रहती है। अब हमारे यहाँ कादियाँ लोग आते हैं, अजमेर शरीफ आते हैं, और भी तीर्थ करने पाकिस्तान से लोग आते हैं, वो खुले घूमते हैं, लेकिन हम लोगों के ऊपर वहाँ केवल पाबंदियाँ हैं। इसका नोटिस तो भारत सरकार को, विदेश मंत्रालय को लेना ही चाहिए। और मैं आशा रखती हूँ कि अगली बार जो कटासरा यात्री हैं उनको कोई कठिनाई नहीं आएगी। और इन यात्रियों को शुभकामनाएं देती हूँ दुर्गियाना कमेटी की ओर से कि इनकी यात्रा शुभ हो और अगले वर्ष ये फिर यहाँ से जाएं खुशी।
Katas raj mandir में दर्शन करने के लिए हर साल हिंदुओं का जत्था पाकिस्तान जाता है, लेकिन दर्शनार्थियों को वहां रहने में असुविधा का सामना करना पड़ता है। इसलिए दर्शनार्थी सरकार से गुहार लगा रहे हैं कि आने वाले समय पर इन बातों पर कोई एक्शन लिया जाए, ताकि दर्शनार्थी को पाकिस्तान के तीर्थ स्थल पर जाने में कोई असुविधा ना हो।